Assalamu alaikum to all my beautiful students. So welcome back to your own platform of Journey to MBBS. तो हाँ, इससे पहले हमने अपने प्रीवियस लेक्चर में क्या पढ़ा था? Mechanism Of Muscle Contraction देखा था हमने, ठीक है, कि आखिर हमारी मसल्स किस तरह से कॉन्ट्रैक्ट करती है और कौन-कौन से वो प्रोटीन्स थे जो मसल कॉन्ट्रैक्शन में हेल्प कर रहे थे, ठीक है, और उसके स्टेप्स, उसमें कौन-कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व थे मसल कॉन्ट्रैक्शन में, उसी को हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। तो मसल कॉन्ट्रैक्शन में जो सबसे पहला स्टेप था वो क्या था? न्यूरॉन इम्पल्स लेके आती है, ठीक है। ये जो हमारी न्यूरॉन है वो क्या करती है? इम्पल्स लेकर आती है। और आपको पता है कि इम्पल्स क्या होते हैं, आ, समझ लें कि मैसेज है, ठीक है। न्यूरॉन इम्पल्स लेकर आती है और वो इम्पल्स रिलीज़ कर देती है इस सेल के ऊपर, ठीक है, इस सेल के सरफेस पे न्यूरॉन ये मैसेज रिलीज़ कर देती है। और उस मैसेज को रिसीव करने के लिए, उस इम्पल्स को रिसीव करने के लिए यहाँ पे क्या मौजूद होते हैं? एसिटाइलकोलिन रिसेप्टर्स मौजूद हैं, ठीक है, जो कि उस इम्पल्स को, उस मैसेज को रिसीव करते हैं। और वो फिर जो इम्पल्स है, वो जो मैसेज है, वो इस सेल के अंदर स्प्रेड आउट हो जाता है थ्रू टी ट्यूब्यूल्स, ठीक है। और जैसे ये हमारे सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास ये मैसेज पहुंचता है, जो ये जो इम्पल्स आई है वो इम्पल्स जैसे ही हमारे सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम तक पहुंचती है तो ये क्या करता है, ये इसके अंदर जो कैल्शियम इसने स्टोर कर रखा है उस कैल्शियम को ये रिलीज़ कर देता है। कैल्शियम का क्या करता है यहाँ पे, इफ्लक्स कैल्शियम का हो रहा है, ठीक है। ये क्या करता है, हमारा सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कैल्शियम को रिलीज़ कर देता है, कैल्शियम का इफ्लक्स हो रहा है यहाँ पे। और यहाँ से कैल्शियम निकल के आपको पता है कि कहाँ जाके बाइंड करता है, यहाँ से कैल्शियम निकल के ये हमारे thin filaments जो हमने पढ़ा था, कौन-कौन से कंपोनेंट थे हमारे thin filaments में, एक्टिन, ये क्या है, एक्टिन के दो कंपोनेंट्स है, ठीक है, एक्टिन के कंपोनेंट्स, एक्टिन के ऊपर मायोसिन बाइंडिंग साइट्स थी, ठीक है, जिसको कवर किया था किसने, ट्रोपोमायोसिन ने, जो एज अ टेप इसको कवर कर रहा था, ठीक है। उस ट्रोपोमायोसिन को और ज़्यादा मजबूती किसने दी थी, इन ट्रोपोनिन के तीन सब यूनिट्स ने, है ना, ठीक है। तो इन तीन सब यूनिट में से जो एक यूनिट आपको याद होगा जो क्या था, टीपीसी था, ठीक है, जहाँ से जिसके साथ कैल्शियम ने बाइंड करना था, जिसके साथ कैल्शियम मसल कॉन्ट्रैक्शन के वक्त बाइंड किया था, ठीक है, टीपीसी। यहाँ से कैल्शियम निकल के उस टीपीसी के साथ बाइंड कर जाता है, ठीक है। और बाइंड करने से क्या होता है, ये जो हमारा टीपीआई है जो इनहिबिट कर रहा था, जो इनहिबिटेशन करवाता है, ठीक है, वो क्या करता है, वो डाउनवर्ड नीचे की तरफ वो स्लाइड कर जाती है, ठीक है। जैसे नीचे की तरफ स्लाइड कर गई, टेप की जो मजबूती है उस ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन की जो मजबूती थी वो क्या हो गई, कम हो गई। जैसे ही ये टीपीआई नीचे स्लाइड कर जाती है तो ये जो टेप है, ये जो टेप लाइक स्ट्रक्चर था वो क्या होता है, हट जाता है। जैसे ही ये हटता है तो फिर एक्टिन के ऊपर जो मायोसिन बाइंडिंग साइट्स थी वो क्या हो जाती है, एक्सपोज हो जाती है। और ये जो मायोसिन बाइंडिंग साइट थी इसके साथ क्या बाइंड कर जाता है हमारा मायोसिन के जो हेड थे, मायोसिन के हेड जिसके ऊपर एक्टिन बाइंडिंग साइट थी वो साइड इस मायोसिन बाइंडिंग साइट के साथ बिल्कुल अटैच हो जाती है, ठीक है। और फिर इस तरह से ये filaments स्लाइड कर रहे थे, इस तरह से ये filaments स्लाइड कर रहे थे कॉन्ट्रैक्शन के दौरान, ठीक है। तो ये सारे स्टेप्स थे मसल कॉन्ट्रैक्शन के। अब मसल कॉन्ट्रैक्शन तो हमने समझ लिया अच्छे से। अब जो है मसल ने सिर्फ कॉन्ट्रैक्शन में नहीं रहना, ठीक, अल्टीमेटली it will relax. अब ये इसको रिलैक्स भी करना है, क्योंकि अगर मसल कॉन्ट्रैक्शन की ही स्टेट में रही तो क्या होगा, बॉडी अकड़ जाएगी। क्या होगा, बॉडी अकड़ जाएगी अगर ये परमानेंट कॉन्ट्रैक्शन के ही स्टेट में रही तो। मसल्स को फिर रिलैक्स भी करना है, और मसल रिलैक्सेशन में जो स्टेप्स इन्वॉल्व हैं वो ये हैं जो अभी हम पढ़ने वाले हैं। हमारा आज का जो मेन टॉपिक है वो है Mechanism Of Muscle Relaxation। पिछले टॉपिक में हमने मसल कॉन्ट्रैक्शन को पढ़ लिया था, आज के टॉपिक में हम मसल रिलैक्सेशन समझेंगे कि मसल रिलैक्सेशन में कौन कौन से स्टेप्स इन्वॉल्व हैं। अब मसल रिलैक्सेशन में क्या होना है, मसल रिलैक्सेशन में वो सारे स्टेप्स उल्टे होंगे, वो सारे काम उल्टे हो रहे होंगे, ठीक है। अब मसल रिलैक्सेशन में क्या होना है, इम्पल्स का आना बंद हो जाएगा, स्टॉपेज ऑफ इम्पल्स, ठीक है। जो न्यूरॉन इम्पल्स लेकर आ रही थी, मैसेज लेके आ रही थी, अब न्यूरॉन मैसेज लेके नहीं आएगी, स्टॉपेज ऑफ इम्पल्स, इम्पल्स बिल्कुल बंद हो जाएगा, ठीक है। अब जब इम्पल्स का आना बंद हो गया तो यहाँ पे इसके सरफेस पे जो, अम, न्यूरो इम्पल्स आए हुए हैं, ठीक है, पहले के जो इम्पल्स आए हुए हैं उन इम्पल्स को यहाँ से हटाना भी तो है, है ना। तो उस इम्पल्स को हटाने के लिए कौन आएगा, एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेस। कौन आएगा, एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेस। और नाम के साथ एज आ गया, इसका मतलब नो डाउट ये एंजाइम है। पूरे बायोलॉजी में किसी भी वर्ड के साथ एज आ गया तो आप समझ जाएंगे कि वो क्या है, एंजाइम है, इट्स अ एंजाइम। अब ये एंजाइम क्या करेगा, इट्स लाइक अ सीजर, ये क्या करेगा, डाइजेस्ट करेगा इन इम्पल्स को, यहाँ से पूरा रिमूव कर देगा, ठीक है।
इस एसिटाइल कोलिन को, इम्पल्स को ये क्या करेगा, डाइजेस्ट कर लेगा, ठीक है। एसिटाइल कोलिन एस्ट्रेस नाम का ये जो एंजाइम है ये, ठीक है। अब नंबर थर्ड स्टेप क्या है, जैसा कि आपको पता है कि जैसे ही मैसेज पहुंचा था हमारे सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के पास, मैसेज के मिलते ही हमारे सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम ने क्या किया था, कैल्शियम रिलीज़ कर दिया था। कैल्शियम के जो चैनल्स थे वो ओपन कर दिए थे, ठीक है। कैल्शियम को रिलीज़ कर, कर दिया था इसने। अब ये जो कैल्शियम बाहर निकला था सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर से और ये कैल्शियम यहाँ जाके बाइंड किया था, अब ये कैल्शियम क्या होगा, ये कैल्शियम वापस सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर चला जाएगा। क्या हो रहा है यहाँ पे, कैल्शियम का इन्फ्लेक्स हो रहा है। पीछे क्या हो रहा था, कैल्शियम का ई फ्लेक्स हो रहा था जब कैल्शियम रिलीज़ किया इसने। अब क्या हुआ, कैल्शियम ये वापस अंदर जा रहा है, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर जा रहा है। क्या हो रहा है, ये इन्फ्लेक्स हो रहा है कैल्शियम का। कौन करा रहा है इसको भी कराने के लिए कौन आएगा यहाँ पे, एक प्रोटीन आएगा, ठीक है, एक प्रोटीन आएगा और इस प्रोटीन का नाम क्या है, कैल्सिक्वेस्ट्रिन, ठीक है। इस नाम का ये प्रोटीन है, ये प्रोटीन इस कैल्शियम को अंदर की तरफ भेजेगा, ठीक है, वापस सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम के अंदर भेजेगा ये प्रोटीन इन कैल्शियम को, ठीक है। ये थर्ड स्टेप हो गया मसल रिलैक्सेशन का। अब फोर्थ स्टेप क्या है, फोर्थ स्टेप ये जो टीपीआई नीचे स्लाइड कर गई थी कैल्शियम के बाइंडिंग के बाद, अब कैल्शियम के जाने के बाद ये क्या कर जाएगी, ये जो टीपीआई है ये वापस अपनी जगह चली जाएगी, ठीक है। ये टीपीआई क्या करेगी, वापस अपनी जगह चली जाएगी, ठीक। ट्रोपोमायोसिन क्या करेंगे, ट्रोपोमायोसिन जो टेप की तरह थे वो इस मायोसिन बाइंडिंग साइट्स को दोबारा से कवर कर देंगे, ठीक है। ये टीपीआई दोबारा से अपनी जगह ले लेगा, ठीक है, इट्स रोल बैकवर्ड, ये दोबारा अपनी जगह पहुंच जाएगा तो टेप को दोबारा वही मजबूती मिल जाएगी। और ये क्या है, अकर्स इन, ये सब किस में होता है, मसल रिलैक्सेशन में, ठीक है। तो ये सारे स्टेप्स इन्वॉल्व हैं मसल रिलैक्सेशन में। अच्छा, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप एक और इन्वॉल्व है, ठीक है, क्या है वो, जी रीजनरेशन ऑफ एटीपी occurs in muscle relaxation में। मसल रिलैक्सेशन में जो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो क्या है, एटीपी का जो पॉइंट है। आपको याद होगा कि मसल रिलैक्सेशन में क्या हो रहा था, एटीपी हमारी जो मायोसिन के ऊपर एटीपी का बाइंडिंग साइट था, याद होगा आपको, है ना। actin-binding site के साथ में ही एटीपी बाइंडिंग साइट भी वहाँ पे मौजूद है, ठीक। तो वो एटीपी क्या कर रहा था, वो एटीपी वहाँ पे टूट रहा था। किस तरह से, वो एटीपी टूटने के बाद उसमें से जो एनर्जी निकल रही थी, उस एनर्जी, वो एनर्जी यूज़ हो रही थी मसल कॉन्ट्रैक्शन में, है ना। ये मैंने वहाँ लिखवाया था, क्या हो रहा था वहाँ पे, हाइड्रोलिसिस हो रहा था। किस तरह से, एटीपी वाटर के प्रेजेंट में क्या हो रहा था, टूट रहा था किसमें, एडीपी में और आईपी में, inorganic phosphate and loss of energy, ठीक है। तो अब क्या होगा, हमारे मसल के अंदर एक प्रोटीन प्रेजेंट है, हमारे मसल के अंदर एक प्रोटीन प्रेजेंट है। क्या है इस प्रोटीन का नाम? फॉस्फोक्रिएटिनिन, ठीक है। अब ये जो एडीपी है, ये हमारे मसल्स के अंदर जो प्रोटीन प्रेजेंट है वो प्रोटीन फॉस्फोक्रिएटिनिन और एडीपी, ये दोनों मिलके क्या बना देंगे, ये दोनों मिलके एटीपी बना देंगे और क्रिएटिनिन बना देंगे। आपने, अ, पढ़ा होगा एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स में, क्रिएटिनिन मैंने आपको पढ़ाया था, ठीक है। तो ये क्या है, ये वेस्ट है, ठीक है, ये क्या है, एक्सक्रीटरी वेस्ट है। तो एटीपी आपको पता है क्या है, ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। ये एटीपी बाइंड कर रहा था ना, है ना, ये एटीपी मायोसिन के साथ बाइंड कर रहा था, फिर वहाँ पे आ, इसको ये टूट के इससे एनर्जी आ रही थी। कौन तोड़ रहा था इसको, एटीपी एज, ठीक है, एटीपी एज नामी एंजाइम। तो एक्चुअली हो क्या रहा है, तो मसल कॉन्ट्रैक्शन किस तरह से हो रही थी, मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए एनर्जी भी चाहिए थी, वो एनर्जी एटीपी से, एटीपी को तोड़ के वो एनर्जी हासिल की जा रही थी और इसी, उसी एनर्जी से मसल कॉन्ट्रैक्शन भी हो रही थी। तो मसल रिलैक्सेशन में क्या होना है, मसल रिलैक्सेशन में जो हमारे पास एक प्रोटीन है फॉस्फोक्रिएटिनिन और एडीपी, ये दोनों मिलके एटीपी एंड क्रिएटिनिन बना देंगे, ठीक है। एटीपी वापस हमें चाहिए, ये एडीपी जब हमें कॉन्ट्रैक्शन, ये एटीपी जब हमें कॉन्ट्रैक्शन करवानी होगी मसल की, तो ये वापस वहाँ जाके बाइंड करा करेगा, फिर दोबारा इसको एटीपी एस तोड़ेगा, ठीक है, और इससे एनर्जी निकलेगी, तो वो चाहिए होगी मसल कॉन्ट्रैक्शन के लिए, ठीक है। और ये जो हमारी क्रिएटिनिन, क्रिएटिनिन है, ये क्या है, एक्सक्रीटरी वेस्ट है, ये इसे किडनी निकाल देगी बाहर, ठीक है। तो ये कुछ स्टेप्स थे मसल रिलैक्सेशन के। उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से। अगर आपको अच्छी तरह से ये टॉपिक समझ आ गया तो इसे दूसरे स्टूडेंट्स तक शेयर करें, लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।